तो हेलो गाइस वाल्कम तो माई योट्यूब चैनल और इन इस वीडियो वी आर गूंग तो लॉर्न वाट इस ब्रूट फोर्स अटेक तो सबसे पहले ब्रूट फोर्स अटेक है वो ट्राइल अन एरॉर मेथड जिसका मतलब है अटेकर एक के बाद एक की को चेक करेगा की ज जो ब्रूट फोर्स अटेक है वो किसी का पर्सनल इंफोर्मीशन, पास्वर्ड या पिन नंज्बर को फैच करने की लिए किया जात है अब ब्रूट फोर्स अटेक ईक्चुली वर्क कैसे करेगा तो ब्रूट फोर्स अटेक में अटेकर एक के बाद एक All the possible की को apply करेगा यानि कि अगर कोई system की 1000 keys possible है तो एक के बाद एक पूरी 1000 keys को apply करेगा अब उसमें से एक key सही होगी यानि कि उस key से उसको जो information चाहिए वो fetch कर सकेगा अब problem यह है कि अगर attacker पूरी के पूरी 1000 key को खुदी manually एक के बाद एक चेक करेगा तो वो बहुत time ले लेगा अब इसके लिए क्या करते है कि brute force attack को perform करने के लिए automated software का use करते अब जो की attacker चेक कर रहा था वहीं सारी एक के बाद एक की जो software है वो चेक करेगा अब brute force का disadvantage या limitation क्या है तो उसका सबसे बड़ा disadvantage यहीं है कि वो बहुत time ले लेगा for larger key अगर हमारी कोई system है जिस पर हमें brute force attack apply करना है और उस system की key है वो बड़ी होगी like उसकी key है जो 128 bit की होगी तो उसके possible combination भी बहुत ज़्यादा हो जाएगे 128 bit की key है तो उसके possible combination हो जाएगे 2 raise to 128 अब इतनी सारी key को अगर हम एक second में एक key को apply करते है तो इतने साल लग जाएगे यान कि पूरी जिन्दगी निकाल तो भी आप वो attack complete नहीं कर पाएगे अब अगर हम बात करें AES और DES की then AES brute force attack के सामने strong है और DES weak है अब AES क्या है AES है advanced encryption standard and DES means data encryption standard पहले आया था DES उसके बाद में develop हुआ AES अब ऐसा क्यों है तो जो AES है उसकी जो की की land है वो 128 bit है यानि की impractical है उस पर हम brute force attack apply नहीं कर सकते और जो DES है उसकी की land है 56 bit so अब repeat कर लेते हैं brute force attack क्या है तो brute force attack में attacker एक के बाद एक all possible keys को apply करेगा और check करेगा कौन सी की सई है और अगर system की key strong होगी जैसे कि हमने देखा 128 bit के लिए तो brute force attack वहाँ पे impractical हो जाएगा और limitation उसकी क्या है कि वो बहुत time consuming है So thank you guys for watching this video and don't forget to hit the subscribe button अगर आपको कोई doubt है तो आप उसको comment box में नीचे लिख सकते हैं